UTTAR PRADESH में विधानसभा चुनाव बिल्कुल सर पर है और एक बार फिर से भगवान राम और भगवान कृष्ण की बात होने लगी है। अखिलेश यादव ने कल ही कहा कि उनको सपने में भगवान कृष्ण आते हैं और उन्होंने कहा है कि समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी और वही राम राज्य लाएंगे UTTAR PRADESH में। सतीश महाना जी हमारे साथ हैं, भाजपा के वरिष्ठ मंत्री हैं। कैसे देख रहे हैं अखिलेश यादव को इस बयान को कि भगवान कृष्ण ने सपने में कहा कि समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी?
देखिए, मेरे को इस बात की प्रसन्नता है कि रामकृष्ण की कम से कम बात तो करना चाहते हैं। जो लोग नारा दिया करते थे कि मिले मुलायम काशी राम और हवा में उड़ गए, हमारे आराध्यों के लिए कहते थे, तो जिनको जय श्री राम कहने से चिढ़ लगती थी, जिस समय जय श्री राम का हम नारा लगाते थे इनको लगता था कि ये बहुत अपराध कर रहे हैं। आज राम की शरण में हैं, लेकिन ये वोट और व्यक्तिगत स्वार्थों के कारण राम की शरण में है। इनको ना तो देश की संस्कृति के बारे में मालूम है, ना अध्यात्म के बारे में मालूम है। ये वोट लेने के लिए किसी स्तर के ऊपर भी जा सकते हैं। अभी इनको भगवान कृष्ण सपने में आ रहे हैं, मुझे लगता है कि थोड़े दिनों बाद और बहुत सारे लोग इनको सपने में आएंगे।
अच्छा, 8 और 9 जनवरी को अयोध्या भी जा रहे हैं अखिलेश यादव, वहाँ भी अपनी एक विजय रथ यात्रा निकालेंगे। तो आपको लगता है कि राम जन्मभूमि भी वो जाएंगे वो?
अयोध्या जाएंगे तो लोगों को याद ताज़ा करेंगे कि जिस समय श्री राम जन्मभूमि मुक्ति आंदोलन के लिए कार सेवक वहाँ पर उपस्थित थे, तो इसी समाजवादी पार्टी ने उस निरीह और निहत्थे कार सेवकों के ऊपर गोली चला के ब्रूटल उनकी हत्या करी थी। कम से कम ये बात उनको याद रखनी चाहिए। उसी अयोध्या की धरती के ऊपर जो पवित्र भूमि है, भगवान की जन्मस्थली है, उसको खून के रंगों से लाल करने का अगर अपराध किसी ने किया था तो समाजवादी पार्टी ने किया था। आज भगवान की शरण में जा रहे हैं, ये सोच के जाएं कि पहले कितने पाप किए थे, आज माफ़ी मांगने के लिए जाएं कि जो कुछ किया था वो गलती हुई थी, आगे गलती नहीं करेंगे। पहले उसके लिए क्षमा याचना करें, उसके बाद अपनी राजनीति उसके ऊपर करें।
सर, ये राम मंदिर निर्माण जब से शुरू हुआ है तब से बहुत से बड़े नेताओं ने वहाँ पर दर्शन किया, बहुत से लोगों ने विजिट किया है राम टेम्पल का। आप देखना चाहेंगे अखिलेश यादव भी वहाँ पे जाते हों? और
नहीं, निश्चित रूप से जाएं। जाने के लिए भगवान की शरण शरण में जाने के लिए किसी के लिए भी छूट नहीं है, उसको कोई रोक भी नहीं सकता, किसी को रोकना भी नहीं चाहिए। लेकिन किस भाव के साथ आप जा रहे हैं, आपके पीछे मंशा क्या है। मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि मैं श्री राम जन्मभूमि मुक्ति आंदोलन से आज़ादी के बाद जब उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में शुरू हुआ तब से जुड़ा। मैं बजरंग दल का संयोजक था, तो मुझे मालूम है कि किस प्रकार की प्रताड़ना देते थे। मेरे पिताजी जिला संघ चालक थे, उनको निर्दोष घर से पकड़ कर उठाकर जेल में एनएसए में बंद कर दिया गया था। जो बड़े अपराधियों के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम लागू होता है, उसके अंदर उन लोगों को बंद कर दिया गया था जिन्होंने जीवन में कभी किसी के बारे में बुरा सोचा नहीं होगा, जिन्होंने केवल राष्ट्रवाद और राष्ट्र के लिए सोचा होगा। ये उसी पार्टी के लोग हैं जिन्होंने जय श्री राम के नाम के ऊपर एक तो मतलब एक इनको चिढ़ते थे, ये तो ना चिढ़ लगती थी। एक पुरानी कहावत है कि जय श्री राम बोल दो तो कहीं ना कहीं इनको खुजली शुरू हो जाया करती थी। तो ये ऐसे लोग हैं।
अच्छा, एक, एक आखिरी सवाल, अखिलेश यादव का कहना है कि उनको और उनके लोगों को टारगेट क-, किया जा रहा है। अभी नोएडा में एक रेड पड़ी है, वो भी बताया जा रहा है अखिलेश यादव के करीबी, इससे पहले पुष्प जैन, पुष्पराज जैन, पीयूष जैन के यहाँ भी आईटी रेड हो चुकी है।
तो ये कम से कम इस बात को तो स्वीकार करें कि उनको और उनके लोगों को, उनके लोग जिनके यहाँ 200 करोड़ से ज़्यादा नकद मिलेगा, तो अगर वो उनके लोग हैं और हैं निश्चित रूप से उनके लोग, तो मैं प्रदेश की जनता भी ये बात जानना चाहती है और देश की जनता भी ये बात जानना चाहती है कि आपके वो लोग जिनके पास सैकड़ों करोड़ रुपया नकदी मिलती है और सैकड़ों करोड़ रुपए की अघोषित संपत्ति मिलती है, उनके ऊपर छापा पड़ना ही चाहिए था और पड़ा है।
अखिलेश यादव बार बार ये कह रहे हैं कि वो सरकार बनाने जा रहे हैं UTTAR PRADEsh में, ये दिखाई नहीं दे रहा है बीजेपी को कि हम कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं।
नहीं तो वो उनको पता है कि कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, जितनी तेज़ी से वो आगे बढ़ेंगे लोगों के सामने उसकी हकीकत आएगी। जितना ये बयानबाजी करेंगे उतनी हकीकत आएगी। ये घर पे शायद चुप बैठे होते तो शायद लोग इनकी हकीकत के बारे में जानते नहीं, इनके विचारों के बारे में नहीं जानते। जो इनकी मानसिकता है, जितना ये घूमेंगे, जिस समय जिन घूमेंगे तो जिन्ना का नाम लेंगे, जिन्ना का नाम लेंगे तो लोगों को पता चलेगा कि देश का बंटवारा करने वाले के साथ बात करते हैं। जब ये घूमेंगे तो कहेंगे ऊपर अल्लाह नीचे मल्ला, तो अल्लाह और बल्ला का नाम लेंगे तब लोगों को पता चलेगा। ये घूमेंगे तभी लोगों को पता चलेगा, जितना घूमेंगे उतनी इनकी कम
तो ये जितना निकल रहे हैं बाहर उतना फायदा बीजेपी को है।
निश्चित रूप से भारतीय भारतीय जनता पार्टी को।
चलिए, बहुत धन्यवाद बात करने के लिए। तो सतीश महाना जी का कहना है अखिलेश यादव की विजय रथ यात्रा जितनी ज़्यादा आगे बढ़ेगी बीजेपी को उतना फायदा होगा। कैमरा पर्सन नूर के साथ अभिषेक पांडे, भारत समाचार, लखनऊ।